हम लोग जिस यूटिलिटी के बारे में अब बात करने वाले हैं वो बैकग्राउंड से रिलेटेड है। बेसिकली जब मैं यूटिलिटी बोलता हूं तो इट इज समथिंग लाइक इससे कुछ तो भी होने वाला है, right. It is something useful, it is something functional, इससे हम लोग कुछ तो भी कर सकते हैं, राइट। सिंपल है, मतलब यू मान लो मैं बैकग्राउंड कलर सेट करूंगा, उसके बाद में मैं बॉर्डर सेट करूंगा, या मैं ओपेसिटी सेट कर सकता हूं, ओवरफ्लो को देख सकता हूं, पोजीशन डिस्प्ले के साथ में खेल सकता हूं, राइट। यहां पर ये सारी चीजें कर सकता हूं, राइट। तो यहां पर कैसा है, this is not like a particular element या this is not like a particular component, right. ये वैरायटी ऑफ components को लागू हो सकता है, राइट। जैसे डिस्प्ले फ्लेक्स आप लोग बहुत सारे elements को कर सकते हो, इट्स लाइक दैट, ठीक है। यहां पर हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, बैकग्राउंड कलर को देख लेते हैं, बैकग्राउंड कलर के बारे में जान लेते हैं, राइट। तो यहां पर बेसिकली क्या होने वाला है, कुछ क्लासेस की मदद से आप लोग बैकग्राउंड कलर को सेट कर सकते हैं, राइट। हमारे पास में primary, secondary, warning, success, info, danger, ऐसी सारी चीजें हैं, राइट। इनकी मदद से हम लोग यहाँ पर कुछ चीजें कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने सपोज बीजी डैश प्राइमरी लिख दिया तो मेरा बैकग्राउंड कुछ ऐसा दिखेगा, बीजी डैश सेकेंडरी लिख दिया तो बैकग्राउंड कुछ ऐसा दिखेगा, इट्स लाइक दैट, ठीक है। तो हमारे पास जो है ना ये यूटिलिटीज है जिनकी मदद से हम लोग बैकग्राउंड कलर को सेट कर सकते हैं। हम लोग देखेंगे इन्हें थोड़ी देर में प्रैक्टिकल करके देखेंगे, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर ग्रेडियंट भी सेट कर सकते हैं। बेसिकली अगर बात की जाए ग्रेडियंट की, तो gradient is like a smooth transition from one colour to another colour, right. थोड़ा सा ये कलर मुझे डिफरेंट देखने को मिलता है, यहाँ पर स्लाइट चेंज देखने को मिलता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो this is just a plain colour, but यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा लाइट से डार्क आ रहा है और वापस लाइट जा रहा है, ऐसा कुछ मुझे ट्रांजिशन देखने को मिलता है, राइट। मीन्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि this is not just a regular colour, right. This is some transition, this is some smooth transition from one colour to another colour, और maybe light variant to dark variant, ठीक है। मतलब यहाँ पे ये थोड़ा सा दिखने में अलग लगता है, इट्स लाइक दैट, ठीक है। हम लोग ओपेसिटी को देखने वाले हैं for other elements, but the thing is to play with opacity you have to change the value of the variable, ठीक है, जिसमें ओपेसिटी सेट है। बाय डिफॉल्ट आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर इन elements को, क्योंकि इनकी ओपेसिटी वन है, they are completely non transparent, but if you decrease their opacity वो थोड़े बहुत ट्रांसपेरेंट होते जाएंगे, राइट। सिंपल सी बात है। तो हम लोग उसको भी प्रैक्टिकली करके देखेंगे। ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये जो वेरिएबल है, इस वेरिएबल की वैल्यू को आपको ओवरराइड करना होगा, ठीक है। इस वेरिएबल की वैल्यू के साथ में आपको खेलना होगा। अल्टरनेटिवली आप लोग यूटिलिटी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, जो कि है बीजी डैश ओपेसिटी, ठीक है। हम लोग सब कुछ करके देखेंगे, बस अभी ध्यान दो थोड़ी सी चीज पे कि क्या क्या किया जा सकता है, राइट। सिंपल है। तो आप लोग यहाँ पर इन सारी चीजों को बड़े आसानी से कर सकते हो, ठीक है। मतलब बाकी ये जो क्लासेस है बीजी सक्सेस, इससे ग्रीन बैकग्राउंड आएगा, राइट। टेक्स्ट व्हाइट, ये करने से आपकी टेक्स्ट जो है व्हाइट हो जाएगी, ये ऐसा है, राइट, ये ऐसा।
ठीक है, सिंपल है। यहाँ पे देखो टेक्स्ट डार्क कर दिया तो टेक्स्ट ऐसा हो गया, इट्स लाइक दैट, ठीक है, ज़्यादा कोई फर्क नहीं है। तो ये होती है चीज़ें। अब ज़रा हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं और मैं ज़रा आपको इसका लाइव इम्प्लीमेंटेशन बता देता हूँ। ये करने के लिए सिंपली हम लोग यहाँ पे ये जो चीज़ है ना, इसको हम लोग कॉपी भी कर सकते हैं एंड बाय द वे हम लोग वहाँ जाके टाइप भी कर सकते हैं। तो हम लोग चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं ज़रा बैकग्राउंड से रिलेटेड यूटिलिटीज़ को। अब हम लोगों को यहाँ पर हमारा वो स्टार्टर टेम्पलेट भी लाना पड़ेगा, राइट। तो लेट्स ब्रिंग इट। तो सिंपली आपको यहाँ पर आकर के सर्च करना होगा स्टार्टर टेम्पलेट। वैसे बेसिकली हम लोग यहाँ पर जा करके भी ले सकते हैं, ठीक है। We can go here in the introduction and आपको यहाँ पे स्टार्टर टेम्पलेट मिल जाएगा, राइट। दैट्स नथिंग हार्ड। तो चलते हैं स्टार्टर टेम्पलेट को पहले डाल देते हैं। तो यहाँ पर सिंपली मुझे आना है और पेस्ट कर देना है मेरा वो जो स्टार्टर टेम्पलेट मैंने कॉपी किया था, राइट। तो यहाँ पर मैंने वो कर दिया है। अब हम लोग क्या करते हैं, जरा इसे रन करते हैं with live server, let's see कैसा लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अभी क्या करने वाले हैं, जो हमने देखा theoretically, right, background colour utility को देखा हमने, तो उसका जरा इस्तेमाल यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर मैं क्या करूंगा, ये जो एच वन हम लोगों ने लिखा हुआ है ना, इसको एक क्लास दे दूंगा, ठीक है। इसी को एक क्लास दे दूंगा मैं, मैं क्लास दूंगा बीजी डैश प्राइमरी, ठीक है। जैसे ये दिया आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये जो पूरा ब्लॉक है ये हो गया है प्राइमरी कलर का, राइट। सिंपल सी बात है ना, मतलब यहाँ पर ये जो इसका डिस्प्ले ब्लॉक है ना, तो ये इतना दिखा रहा है। एंड अगर मान लो मैं करना चाहूं बीजी डैश ग्रेडियंट, तो यहाँ पर देखो ये थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है, यहाँ पे एक हल्का सा चेंज हमें देखने को मिलता है, right. And again I can do text dash light, ठीक है, तो उसका टेक्स्ट जो है वो लाइट कलर का हो जाएगा, right, which looks pretty much better now, ठीक है। मैं यहाँ पर सेकेंडरी भी कर सकता हूँ, सेकेंडरी, एंड ये देखो कलर चेंज हो जाएगा, राइट। और वहां पे थोड़ा बहुत मुझे ग्रेडियंट भी देखने को मिल रहा है। आई डू डार्क एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो it's looking much better, right. So this is the thing. आप लोग यहाँ पर एक बात ध्यान रखो कि यहाँ पर टेक्स्ट का कलर नहीं चेंज करेगा। हम लोगों को टेक्स्ट का कलर चेंज करने के लिए बैकग्राउंड से रिलेटेड नहीं, टेक्स्ट से रिलेटेड यूटिलिटीज को यूज करना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं जरा ओपेसिटी के बारे में, राइट। ओपेसिटी को हम लोग जरा यहाँ पर देख लेते हैं। मैं, मैं काम करता हूँ यहाँ पर जरा मार्जिन ऐड कर देता हूँ ऊपर से, ठीक है, एम टी मतलब वो टॉप से मार्जिन ऐड कर देगा, फाइव मैं दे दूंगा यहाँ पर, ठीक है। ये थोड़ा सा नीचे आ गया, अभी अच्छा लग रहा है, ठीक है। टॉप से मार्जिन दे दिया हमने, बाकी कुछ नहीं किया, ओके। थोड़ा सा जूम इन भी कर देता हूँ इसको ताकि हम लोग बड़े अच्छे से देख पाए यहाँ पर, ठीक है, जो भी हो रहा है। तो यहाँ पर मैं अभी क्या करूंगा, मैं इसकी ओपेसिटी के साथ में छेड़छाड़ करूंगा। और जैसा कि मैंने आपको बोला था कि ओपेसिटी के साथ में अगर आपको इसके छेड़छाड़ करनी है तो आपको एक वेरिएबल को एडिट करना होगा। अब हम लोग वेरिएबल को एडिट करने के लिए सिंपली उस वैल्यू को ओवरराइड कर देंगे जो कि उसकी पहले से है, राइट। तो मुझे उसके लिए बस इनलाइन स्टाइल लिखना होगा, नहीं तो आप लोग मतलब अपनी स्टाइल शीट में भी लिख सकते हो ये, ठीक है। बस बस आपको ओवरराइड करनी है ये चीज़। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, डैश डैश करूंगा तो मेरे वेरिएबल बन जाएगा, राइट। वो वेरिएबल को हम लोग डैश डैश से ही बनाते हैं। तो वेरिएबल है हमारा B S dash B G dash opacity, ठीक है, और इसकी वैल्यू हम लोग रख देंगे जस्ट मान लो 0.5, ठीक है। तो जैसे ही मैंने ये कर दिया, ये आप लोग देख सकते हो ये जो बैकग्राउंड है ये थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो रखी है अभी, राइट। सिंपल है। यहाँ पर ये जो डार्क मैंने लिखा हुआ है इसको प्राइमरी करके देखते हैं जरा क्या चेंज आता है। Have a look on this, ठीक है, have a look on this. अगर मैं करता हूँ जीरो, ठीक है, जीरो ही रहने देते हैं इसको, let's put a zero here, ये देख सकते हो आप लोग, ठीक है। मैं टेक्स्ट को एक काम करता हूँ जरा डार्क कर देता हूँ, ये आप लोग देख सकते हो कि मेरा सिर्फ बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट हुआ है, right. Only background is transparent, the text is still visible completely, right. अगर मैं यहाँ पर करता हूँ मान लो 0.5, ठीक है, 0.6 करते हैं हम लोग, ओके। ये देखो यहाँ पर this is slightly transparent, right. One मतलब it is completely non transparent, zero मतलब it is completely transparent, right. So this is the thing. Alternatively हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं, जरा इसको मैं हटा देता हूँ, स्टाइल को हटा देते हैं हम लोग, ठीक है। हम लोग ओपेसिटी यूटिलिटी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आई जस्ट do BG, ठीक है, डैश करूंगा ओपेसिटी, ठीक है, ओपेसिटी, ओके। मैं डैश करूंगा 75, तो ओपेसिटी विल बी 75%, ओके। और यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि गड़बड़ हो गई है कुछ, तो रीलोड कर लेते हैं, ठीक है। अब आप लोग देख सकते हो कि ओपेसिटी जो है 75% हो चुकी है, ठीक है। पहले मैं काम करता हूँ, इसको जरा हटा के आपको दिखा देता हूँ कैसा दिखता है, ठीक है। ये देखो, ये है नॉर्मल व्यू, बट जैसे ही मैंने ओपेसिटी को ऐड कर दिया, यहाँ पे देख सकते हो आप लोग ओपेसिटी जो है वो 75% हो रखी है। अब अगर मैं मान लो यहाँ पर करता हूँ 25%, तो opacity is 25%, right. So this is the thing. आप लोग यहाँ पर ऐसे क्लासेस का भी इस्तेमाल कर सकते हो, right. These are some utilities that you can use, और अल्टरनेटिवली आप लोग वहां पे वेरिएबल को भी चेंज कर सकते हो, right. It can also help. So basically हमने ये जो यूटिलिटी देखी ये बैकग्राउंड से रिलेटेड थी, राइट। हमने बैकग्राउंड का कलर चेंज किया, उसको थोड़ा बहुत ग्रेडियंट भी दिया और उसकी ओपेसिटी के साथ में भी हमने थोड़ा बहुत खेला है, राइट। सिंपल सी बात है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये चीज़ आपको जो है समझ में आ गई होगी, काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। एंड आप लोगों को अगर एक्सप्लोर करनी है तो आप लोग कर सकते हो। एंड अगेन अगर आप लोग इनकी वैल्यूज को ओवरराइड करना चाहो तो भी कर सकते हो, right. It is very simple. तो इसी के साथ में अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देखो, सारी चीज़ों को खुद ट्राई करो ताकि चीज़ें और भी ज़्यादा सिंपल हो जाए एंड आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। हम लोग इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं और भी यूटिलिटीज है उनको एक्सप्लोर करते हैं।